अलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई चैनल सिदाना क्लासिस माई नेम इस विकास एंड आप फार्मासिस्ट और आज हम बात करेंगे एक न्यू डाइप्टिक ड्रग के बारे में जिसका नाम रिबेल्स है जब भी किसी पेशिंट को टाइप 2 डाइप्टीज होती है तो उसको जो स्टाइप त्रफिदी जाती है वो मेटफोर्मीन दी जाती है जो कि इन गूर्ण की जाती है डायप्टीस के दोपारे जाती है उनके दो़रा कि में जाती है और जो सस्क्ध नायनों टीटमेंट रहता है वह घ्लप वानलोग अभी तब जो भी इंडिन मार्केट में अवे वो injection formulation में वेलेबल थे तो पेशन को लगाने में काफी दिक्कत हो थी अभी जो जिस नई ड्रक की मैं आपको बात कर रहा हूं रिबैल्सिस की बात कर रहा हूं वो ओरल जी एल्प बारे लोग नोवन ओडिस तुबारा एक कंपनी ने लोच किया है घूमचिस की टिदेज बात को बताऊंगा इसके कंपोजीषन में इसकी दो इसके युज़ेज और बेनिफिट्स साइड एप एंड और कंपोजेशन से स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को जो इसकी करफिसेशन है इसमें जो सोल्त है वो सेमगलुधाइट नाम का एक यह तीन स्टेंथ में एवेलेबल है, 3MG, 7MG and 14MG tablet formulation में एवेलेबल है, यह एक GLP वाने लोग है, जो टाइप 2 डाइप्टिक पेशिंट के ले रिकमेंड किया जाता है, जो इसका जो यह इन्फिलिज पेशिन इंक्रीज करता है टाइप 2 डाइप्टिक पेशिंट में, जिस टिक पूसेentes के साथने और होशिएट किया जाता हुई, इसको 3MG के साथि शुरू किया जाता है, पहीं को 30 डेज तक 3MG दी जाता है, अगर पहीं कंट्रोल है तो ठीक है अधरवाईज पेशिंट को 7MG पे शिफ्ट कर दिये जाता है, अगर पहीं क्न्रोल है जो इसकी मेन बात क्या रहती है इसकी जो absorption होती है वो empty stomach होती है तो इसलिए इसको हमेशा ही empty stomach लिया जाता है जैसे ही type 2 type tick patient है वो morning में उठता है तो उठते ही वो एक Rebelsis की dose ले सकता है जैसे patient ने dose लेनी है तो बहुत कम पानी के साथ dose लेनी है note more than 125 mm water second जो इसको लेने के आदे घंटे तक ना तो कोई tablet लेनी है ना कोई beverages लेनी है ना ही कोई आपने इसके साथ कोई खाना खाना है तो आदे घंटे तक patient को wait करना होता है इसको लेने के बाद आप मैं आपको बताता हूं इसका वह इसस का 315 अची टेबलिट का प्राइज है वह 3200 अराउनड जो के पर जो 14 अची का प्राइज 3 अराउनड है और जो 14 mg का प्राइस 3800 के राउंड है जो 10 tablet के पैक आते हैं तीनों के तीनों और आप स्कीन पे देख सकते हो इसकी जो 10 tablet का पैक आप स्कीन पे देख सकते हो अब बात करते हैं इसके benefits के बारे में ये type 2 dyptic patient के लिए इंक्रमेंड की जाती है एक तो यह पेशन को जब भी हम GLP 1 अलोग पे निशेट करते हैं रिवेल्सिस के साथ निशेट करते हैं उस पेशन को क्या एक तो भूग कम लगती है जिससे क्या होता है पेशन की weight reduction में help कोती है अब मैं आपको बताता हूं जो इसके side effect में जो सबसे पहले जो इसमें जो रहता ही रहता है वो नोजी अन वॉंटिंग रहती है जब भी किसी patient को GLP 1 अलोग से निशेट किया जाता है उसको वॉंटिंग काफी जाता आती है तो इस केस में इसलिए GLP 1 अलोग के साथ लो डो पर रहता है जैसे patient के जो side effect है वो कम होते है तब ही उसको 7 mg dose पर shift किया जाता है यह इसके जो side effects है अब Contraindication की बात करते हैं सबसे पहले जो patient type 2 diabetic patient है जो less than 18 years of age है उसमें हम Rebelsis को नहीं दे सकते सब्सक्राइब कोई ब्राइब कोई रहे रिक्वेस्ट आप उसको कमेंट बोक्स में जुरूर पोस्ट करें मैं उसका रप्लाइब करें तेक्यू